दोस्तों, <clears throat> आज हम नंबर फ़ंक्शन देखेंगे। इससे पहले कुछ वीडियो जो बनाई थी मैंने, उसमें आपको मैंने सिखाया था कैपिटल ए और स्मॉल ए से पूरा जेड तक, कैपिटल और स्मॉल के ऊपर बात करी थी। आज हम पढ़ेंगे कि zero, one, two, three, four, five पूरा लेकर के नाइन तक किससे बनाया जा सकता है। तो आज हम एक्सेल के अंदर ये फार्मूले अप्लाई करेंगे, नंबर फ़ंक्शन बोलते हैं इसको, ठीक है। तो नंबर किस तरीके से अप्लाई हुआ फ़ंक्शन के अंदर। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और प्लीज़ इस चैनल फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। तो जिससे हमें उत्साह बढ़ता है और आपको समझाने की हर तरीके से कोशिश करते हैं हर वीडियो के अनुसार, ठीक है। टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं। तो सबसे पहले जैसे ही अपन वहाँ से पहले जैसे करते आ रहे थे वैसे से हम लेंगे, जैसे equal to C H A R character के अनुसार लेंगे, बट नंबर फ़ंक्शन अप्लाई होगा यहाँ पे। जो पहले हो रहे थे सारे वो कैरेक्टर फ़ंक्शन तो थे, बट इसमें नंबर फ़ंक्शन अप्लाई होगा। यहाँ पे नंबर शो होगा। वहाँ पे क्या कर रहा था आपका कैरेक्टर फ़ंक्शन से क्या निकाला जा रहा था, नंबर से ओनली कैरेक्टर निकाला जा रहा था। यहाँ पे नंबर फ़ंक्शन से आपका कैरेक्टर है, उसके अंदर हम कोई नंबर देंगे, उसके अनुसार हमारा पॉइंट आएगा। जैसे कैरेक्टर लिखेंगे इक्वल टू ब्रैकेट में ओपन करेंगे, ठीक है, जो ब्रैकेट में ओपन हो रहा है। अब यहाँ पे लिखना है अपन को यहाँ पे फोर्टी एट, ठीक है, क्योंकि ये कैरेक्टर फ़ंक्शन है इसलिए। जैसे ही नंबर माँगता है तो अपन ने फोर्टी एट दिया, जैसे ही एंटर करेंगे तो हमारा आंसर यहाँ पे शो करेगा वो जीरो। इसको क्या बोलते हैं, जीरो, क्योंकि नंबर फ़ंक्शन में हमेशा जीरो से संख्या आती है कहाँ तक, जीरो से नाइन तक, ठीक है। इस तरीके से ये फॉलो करता है नंबर। तो ये कहाँ जाएगा, जीरो से नाइन तक जाएगा। सबसे पहले जीरो फोर आ गया, नेक्स्ट ओपन करेंगे तो आएगा equal to C H A R, फिर आएगा, इससे आगे बढ़ते चले जाएँगे तो फोर्टी एट के बाद आएगा फोर्टी नाइन। तो जैसे ही यहाँ पे इंक्लूड करेंगे तो यहाँ पे आएगा वन, तो ये नंबर संख्या आ रही है, ठीक है, बना गया। फिर जैसे ही next equal to C H A R, फिर यहाँ पे फिफ्टी हो जाएगा क्योंकि पचास, तो यहाँ पे जैसे एंटर करेंगे तो आंसर आएगा टू। फिर लिखेंगे सी एच ए आर, ठीक है। तो ये आपकी डिजिट बन के आ रही है, वो आपको ध्यान देना है। जैसे यहाँ पे ये आ गया संख्या, इसके बाद हमें लिखना है यहाँ पे फिफ्टी वन, आगे एक एक इंक्रीज करते जाना है। फिर इसके बाद कितना आएगा, दो के बाद थ्री आएगा, ठीक है। Equal to C H A R fifty two, फिर एंटर करेंगे तो आपका फोर आंसर आएगा। Equal to C H A R, फिर आपका आएगा फिफ्टी थ्री आंसर आएगा। फिर एंटर करेंगे तो यहाँ पे जो संख्या लिखी है उससे आगे इंक्रीज हो जाएगा, यहाँ पे फोर, अब फाइव, फिर आएगा सी एच ए आर, फिर आएगा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर पे आ जाएगा सिक्स नंबर, ठीक है। Next C H A R, फिर लिखेंगे फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव पे आएगा सेवन नंबर, फिर लिखेंगे equal to C H A R, फिर लिखा जाएगा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स पे आएगा एट नंबर, और सी एच ए आर फिर आएगा फिफ्टी सेवन, ठीक है। जैसे ही एंटर करेंगे तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पे नाइन नंबर। तो इस तरीके से ये फॉलो करेगा पूरा नंबर डिजिट। क्या फॉलो किया इसने, नंबर डिजिट है ये पूरा जीरो से लेकर के वन तक, ठीक है। ये नंबर डिजिट है, किससे फाइंड किया है हमने, कार्य हमने सारे कैरेक्टर से ही करे हैं, ठीक है। और डिजिट हमारा इस तरीके से अप्लाई हुआ है, ठीक है। तो ये नंबर फंक्शन में आता है, कैरेक्टर के अंदर अपन को शो करना है इसको। तो यहाँ पे ये नंबर फंक्शन भी बोला जाता है इसको, दो तरीके से बोला जाता है, एक नंबर फंक्शन भी बोला जाता है, एक कैरेक्टर नंबर फंक्शन भी बोला जाता है। तो दोनों संख्या एक ही बात होती है, उसमें कोई अलग बात बात नहीं है। तो ये आपको ध्यान रखना है, किसी भी डायरेक्ट आप पॉइंट यूज करते हैं, हिंदी टाइपिंग में भी आप यूज कर सकते हैं। जैसे मंगल फॉन्ट की बात करें, किसकी, रेमिंगटन के अंदर मंगल फॉन्ट, ये हिंदी की टाइपिंग है, टाइपिंग हिंदी, जिसमें सबसे ज़्यादा यूज हो रहा है। जो मैंने और वीडियो बनाई उनको भी मैंने बताया, नंबर सिस्टम को भी मैं बता देता हूँ कैसे करना है, वन टू थ्री से नाइन तक कैसे अप्लाई करना है डायरेक्ट। जैसे कोई नंबर संख्या आ जाती है तो अल्ट के साथ में जो अल्ट बटन होता है कीबोर्ड के अंदर, उसके साथ में 48 नंबर की दबाएंगे तो हमारा संख्या आ जाएगा जीरो। ऐसे ही अल्ट के साथ में प्लस फोर्टी नाइन प्रेस करेंगे तो आ जाएगा हमारा वन। कहाँ तक लेके चलना है ये सही, अल्ट के साथ में plus fifty seven, तो ये आ जाएगा नाइन। इस तरीके से कोई भी संख्या हम यहाँ से डायरेक्ट हम रेमिंगटन के अंदर हम अप्लाई कर सकते हैं। हिंदी मंगल के अंदर जो आपका रेमिंगटन गेल के नाम से फॉन्ट आता है उसमें हम ये यूज कर सकते हैं। रेमिंगटन गिल डायरेक्ट यूज हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये कोई भी सेक्शंस ले सकते हैं और अप्लाई हो सकता है। तो इसका कंप्यूटर में जो कोड बनेगा वो क्या बनेगा बाइनरी के अनुसार, तो देख लेते हैं। जैसे मैं यहाँ पे देख लेता हूँ zero one two four eight sixteen thirty two sixty four. जैसे मैंने आपको बताया था ये इनपुट है, यहाँ पे सीपीयू लगा हुआ है, ठीक है। ये आउटपुट डिवाइस है, ये क्या है, आउटपुट डिवाइस है, ये इनपुट और ये हमारा प्रोसेस है। ये मैंने एग्जांपल पहले भी दिया है। अब जैसे मैंने यहाँ पे कोई भी संख्या मैंने मान के चलो, इसमें मैंने लिखा जीरो संख्या लिखी मैंने, तो जीरो ही यहाँ पे आना है आपको। क्या संख्या आई, जीरो, ठीक है। तो जीरो ही हमारी ये संख्या है, यहाँ पे जीरो। तो जीरो की संख्या का नंबर डिजिट है वो क्या है, फोर्टी एट है। कितना है, फोर्टी एट। अब फोर्टी एट को यहाँ पे कितना जोड़ा जाए तो ये फोर्टी एट बन जाएगा। चौंसठ है, ये ज़्यादा हो रहा है, तो फोर्टी एट अपन को जोड़ के रखना है और ये कितनी अपन को संख्या लेना है कि ये फोर्टी एट यहाँ पे अप्लाई हो जाए। तो सबसे पहले अपन थर्टी टू रखेंगे, ठीक है, सोलह रखेंगे, ठीक है। अब छः दो आठ, ठीक है, ये फोर, ये बन गया फोर्टी एट। तो सिर्फ हमें कहाँ पे क्लिक करना है ओनली, सबसे पहले बत्तीस को देखना है, यहाँ पे वन रखना है और सोलह पे वन रखना है, बाकी सभी जीरो हो जाएंगे, ठीक है। तो ये डिजिट इतना बड़ा उठ के जाएगा कहाँ पे, जीरो के लिए यहाँ पे, तो हमारा आउटपुट इतना जनरेट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही वन प्रेस करेंगे तो फोर्टी नाइन है, ठीक है। तो फोर्टी नाइन का क्या बनेगा, इसी में एक और जोड़ देती हैं फोर्टी एट के अंदर, तो ये हो जाएगा फोर्टी नाइन। तो यहाँ पे वन जुड़ गया, ये तो जीरो ही रहेगा, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, और ये हमारा फोर्टी एट हो रहा था, तो ये डिजिट उठ करके कहाँ जाएगा, सीपीयू के अंदर, ठीक है। तो ये वाली संख्या किसको दर्शाती है, वन को। क्या संख्या है, forty nine is equal to one, alt के साथ में, ठीक है? तो इस तरीके से अपन कोई भी संख्या को डायरेक्ट हम बना सकते हैं हिंदी फ़ॉन्ट में। ये मैंने आपको पहले भी क्लियर करके रखा है कि हिंदी फ़ॉन्ट में हम डायरेक्टली कोई भी फ़ंक्शन से अप्लाई करके इस तरीके से बना सकते हैं। ठीक है? और डिजिट संख्या आपकी इस तरीके से शो करती है। ठीक है? तो आज हमने सीखा कि कैरेक्टर के अंदर ही नंबर फ़ंक्शन में किस तरीके से ये काम करता है। इससे पहले मैंने आपको जो दो वीडियो बनाई थी उसमें ए से लेकर के जेड तक कैपिटल रखा था, फिर ए से लेकर के जेड तक स्मॉल रखा था। ये दोनों चीज़ें हमने कैरेक्टर के ऊपर बात करी थी। आज बात हो रही है नंबर पे, ज़ीरो से टू नाइन तक। तो ये हमारा नंबर डिजिट का काम करता है, ज़ीरो से लेता है और नाइन तक रखता है। तो आज हमने देखा ज़ीरो से है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट, नाइन, क्योंकि इनसे ही डिजिट से मिला करके कोई भी संख्या बना सकते हैं। अब जैसे आगे की जो संख्या होती है वो वन लिखा, फिर उसके बाद ज़ीरो तो ये टेन हो गया, वन वन लिखा तो इलेवन हो गया। तो ऐसी कोई भी संख्या आगे बना सकते हैं, बट इन्हीं संख्याओं से मिलकर के आपका कोई भी डिजिट नंबर बना है और आपका नंबर फ़ंक्शन अप्लाई होता है। तो इस तरीके से ये काम करता है नंबर फ़ंक्शन में। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। ठीक है, डायरेक्ट बनाने के लिए एक्सेल में भी काम करेगा और रेमिंगटन फ़ॉन्ट में भी काम करेगा। ये क्वेश्चंस आ चुके हैं और पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और फर्स्ट टाइम इस चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को कमेंट और लाइक ज़रूर किया करें। Thank you very much.